नमस्कार, क्रांती ओरेसा में आपका स्वागत है एक बार एक राजा ने अपने राजवध्य को अपने बीमार हाथियों के उपचार के लिए बुलाया राजमहल जाते समय राजवध्या एक पेल की छाया में लेट गया अच्छानक एक कोई की बीट उसके माथे पर गिरी वो बहुत प्रोधित हुआ और उसने सारे कौउं को मरवा देने का निश्चे किया उसने राजा के पास जाकर सुझाव दिया हाथियों के घावों पर कौउं की चर्बी मलने से भी ठीक हो जाएंगे राजा ने आदेश दिया कि दवा बनाने के लिए सारे कौउं को मार डाला जाए कौउं को मारने का काम शुरू कर दिया गया कौउं का सरदार राजा के पास गया और विनती करने लगा हम लोगों को मत मारिये सच तो यह है कि कौन के शरीर में चर्बी हुती ही नहीं है। राजा को अपनी गलती महसूस हुई और उसने दुष्ट राजवध्य को दन देने का आदेश दिया।